ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। जय सिया राम। नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे दो हज़ार तेईस में vivah panchami kab hai, पूजा का सबसे शुभ समय, पूजा विधि और साथ ही जानेंगे शीघ्र विवाह, सुखी दाम्पत्य जीवन और मनचाहे वर के लिए किए जाने वाले एक महा उपाय के बारे में। इसलिए वीडियो के साथ अंत तक बने रहें। दोस्तों, हिंदू पंचांग के अनुसार हर साल मार्गशीर्ष मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि के दिन vivah panchami मनाई जाती है। इस दिन का विशेष महत्व होता है। दोस्तों, धार्मिक मान्यताओं के अनुसार मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम और माता सीता का विवाह इसी दिन हुआ था। इसलिए vivah panchami को भगवान श्री राम और माता सीता के विवाह की वर्षगांठ के रूप में मनाया जाता है। तो आइए जानते हैं दो हज़ार तेईस में vivah panchami kab hai, इस दिन पूजा का शुभ मुहूर्त, विधि और उपाय क्या है। दोस्तों, vivah panchami तिथि होगी सत्रह दिसंबर दिन रविवार को। पंचमी तिथि प्रारंभ होगी सोलह दिसंबर को रात आठ बजे। पंचमी तिथि समाप्त होगी सत्रह दिसंबर को रात पांच बजकर तैंतीस मिनट पर। पूजा का शुभ मुहूर्त होगा सत्रह दिसंबर की सुबह आठ बजकर चौबीस मिनट से दोपहर बारह बजकर सत्रह मिनट तक। दोस्तों, पूजा का अभिजीत मुहूर्त होगा दोपहर बारह बजकर एक मिनट से दोपहर बारह बजकर तैंतालीस मिनट तक। आइए जान लेते हैं इसकी पूजा विधि के बारे में। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम और मां सीता का इसी दिन विवाह हुआ। इस दिन भगवान राम और माता सीता की पूजा से वैवाहिक जीवन से सभी प्रकार की समस्याएं दूर होती है। दोस्तों, हालांकि इस तिथि पर किसी का भी विवाह नहीं करना चाहिए। इस दिन प्रातः काल स्नान कर भगवान श्री राम और माता सीता की विधिवत पूजा कर उन्हें तिलक, फल, फूल, धूप, दीप और नैवेद्य अर्पित कर व्रत कथा पढ़ें और आरती कर मंगल कामना करें। आइए जान लेते हैं vivah panchami पर किए जाने वाले खास उपाय क्या है। दोस्तों, सुखी दाम्पत्य जीवन के लिए vivah panchami के दिन पति पत्नी को एक साथ मिलकर रामचरितमानस वर्णित राम सीता विवाह प्रसंग का पाठ करना चाहिए। शीघ्र विवाह चाहते हैं तो इसके लिए vivah panchami के दिन स्क्रीन पर दिए गए मंत्र का जाप करें। पानिग्रहण जब कीन महेसा, हिया हर्षित तब सकल सुरैसा, वेद मंत्र मुनिबर उच्च रही, जय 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 शंकर सुर करही। इससे शीघ्र विवाह के योग बनते हैं। दोस्तों, vivah panchami के दिन प्रभु श्री राम और माता सीता को पीले वस्त्र अर्पित करनी चाहिए। इसके अलावा उन्हें पीले पेड़े का भी भोग लगाना चाहिए। इससे जीवन के कष्ट दूर होते हैं। दोस्तों, इस दिन पूजा में भगवान श्री राम के सामने देशी घी के दीपक में कपूर प्रज्वलित करने से आय में वृद्धि और दाम्पत्य जीवन में खुशहाली आती है। जय श्री हरि, जय श्री राम। उम्मीद है आज की ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और हमारे चैनल ram ram ji को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए ram ram ji.